दोस्तों vi यानी वोडाफोन आइडिया की आपके पास यहाँ पे 4G sim है, जिसे आप 5G में बदलना चाहते हैं, 5G में कन्वर्ट करना चाहते हैं, कैसे करेंगे वही आज के इस वीडियो में आपको सारा तरीका बताने वाले हैं। आप अपने दिमाग से इस बात को बिल्कुल निकाल दीजिए कि हमें मार्केट में जाना है और यहाँ पे हमें अलग से 5G sim खरीदना होगा। नहीं, आप इसी 4G sim को 5G में कन्वर्ट कर सकते हैं। कुछ स्टेप फॉलो करना होगा जिसे फॉलो करके आप आसानी से बदल सकते हैं। वही सारा स्टेप आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है।
दोस्तों वोडाफोन आइडिया यानी वी के नंबर को आप 5G में कैसे अपग्रेड करेंगे, आए मैं आपको बताता हूँ। नंबर वन कंडीशन ये है कि आपके वी के सिम में दो सौ उनतालीस रुपये का रिचार्ज होना चाहिए या फिर इससे ऊपर का होना चाहिए, नंबर वन कंडीशन है। नंबर टू कंडीशन ये है कि आप का जो मोबाइल फ़ोन है वो 5G होना चाहिए। यदि 5G नहीं है तो दोस्त का फ़ोन 5G है या फिर घर वालों का किसी का 5G है, तो उसमें सिम को आपको इनपुट कर लेना है। जब उस फ़ोन में आप सिम को लगा लेंगे तो आपको करना क्या है, मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा, ठीक है। जैसे ही मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आप जाएंगे तो एक ऑप्शन शो हो जाएगा मोबाइल network के नाम से, तो मोबाइल network वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर जाना है। जैसे क्लिक करेंगे, अब आपको करना क्या है, अपने वोडाफोन आइडिया की सिम पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन होगा प्रेफर्ड network टाइप का, इस पे जाइएगा और 5G, 4G, 3G, 2G auto सबसे ऊपर होगा, इसको चूज कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहीं पर एक ऑप्शन होगा प्रीफर्ड network टाइप के नीचे एक्सेस पॉइंट नेम का, इस पर क्लिक करिएगा। तो हो सकता है नीचे या ऊपर थ्री डॉट हो और जिसे क्लिक करेंगे लिखा होगा रीसेट एक्सेस पॉइंट, तो रीसेट एक्सेस पॉइंट करके इसे रीसेट कर लेना। इससे होगा क्या कि नई वाली 5G setting receive हो जाएगी। इतना कर लेने के बाद बैक आना है और यहीं पर एक ऑप्शन नीचे दिया होगा मोर सेटिंग का, तो मोर सेटिंग पे जाइएगा और स्मार्ट 5G के नाम से एक ऑप्शन होगा, इसे चालू कर लीजिएगा जैसा कि मैंने कर रखा है। यदि ऐसा ऑप्शन है तो चालू कर लीजिएगा, नहीं है तो मतलब कोई दिक्कत नहीं है। मोर सेटिंग वाला यदि ऑप्शन नहीं दिया गया तो छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, वो ऑटो हो जाएगा फिर। तो इसके बाद आपको करना क्या है, आपको जाना है गूगल के प्ले स्टोर में और यहाँ से माई वी नाम की जो ऐप है इसे डाउनलोड करना होगा, ठीक है। जब इस ऐप को आप डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो पहली बार ओपन करेंगे ना तो आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगेगा, उस मोबाइल नंबर को डालिएगा, उस पर एक ओ टी पी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, ओ टी पी भर दीजिएगा और आप इस ऐप में लॉगिन हो जाएंगे। इस ऐप में लॉगिन हो जाने के बाद जैसे इस ऐप में आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा, अकाउंट बन जाएगा और आप अकाउंट वाले ऑप्शन पे जैसे ही जाएंगे, ठीक है, और उसके बाद कुछ ही पलों में मतलब इस ऐप को एक दो मिनट ऐसे रन कर लेना है, चला लेना है। इस ऐप में लॉगिन हो जाने के बाद ही ना आपकी सिम ऑटोमेटिक 5G में कन्वर्ट हो जाती है और उसके बाद आपके एरिया में यदि 5G network होगा, ठीक है, तो 5G टावर दिखाने भी लगेगा और अगर नहीं होगा आपके एरिया में तो नहीं दिखाएगा। दोस्तों मैं क्लियर ये बता देना चाहूँगा, लेकिन आपकी सिम इस ऐप में लॉगिन होते ही ना ऑटो कन्वर्टेड हो जाती है। तो जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी, हम उम्मीद करते हैं। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।